हनुमान ते परसा कर पून कीन प्रणाम, राम काज कीने बिनु मोहि कहाँ विश्राम। जय श्री राम।
राम राम, जय श्री राम साथियों, मैं हूं सुदेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। साथियों, आज हम जो प्रोग्राम लेकर आए हैं वो है पंचों का इंटरव्यू। और आपको मालूम है पंचों का इंटरव्यू प्रोग्राम में हमारे साथ पंच होते हैं और वो आपकी क्वेरी को सॉल्व करते हैं, यानी कि आपके जहन में जो भी प्रश्न होते हैं उन प्रश्नों के जवाब आपके देते हैं आपके पंच और सरपंच। तो आज हमारे साथ पंचों का इंटरव्यू प्रोग्राम में है रंजीत भाई, जो कि जिला पार्षद पद के लिए पहले से ही खड़े हो चुके हैं और अब उनसे क्वेरी करेंगे। तो हमारे साथ रंजीत भाई,
नमस्कार।
और हमारे साथ हैं अजीत मास्टर जी।
जय श्री राम।
और मेरी तरफ से भी सभी साथियों को तहे दिल से हाथ जोड़कर राम राम। तो साथियों, हमारा ये प्रोग्राम जो होता है आपको भी मालूम है, यहाँ पर हम जो जनता के प्रश्न होते हैं अपने प्रतिनिधि से, जो जनता अपने प्रतिनिधि से प्रश्न पूछना चाहती है उन प्रश्नों को यहाँ पर उठाकर लाते हैं और उनको आपके प्रतिनिधि से पूछा जाता है और प्रतिनिधि आपका जवाब देते हैं। तो हमारे पास जो भी प्रश्न हैं वो सभी आप लोगों के हैं, जनता के हैं। जो जनता रंजीत भाई से अपनी क्वेरी पूछना चाहती है या फिर अपना प्रश्न पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं। तो फिर रंजीत भाई, तो मैं यहाँ पे आपसे प्रश्नों के माध्यम से यहाँ पे प्रोग्राम को स्टार्ट करूँगा। जनता के प्रश्न हैं मेरे पास, एक दो प्रश्न मेरे हैं, बाकी सब जनता के हैं और आपको जनता के यहाँ पे जवाब देने हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है प्रदीप भाई, रंजीत भाई, अब की बार आप इलेक्शन क्यों नहीं लड़ रहे हो?
सबसे पहले तो मैं समस्त समाज को नवरात्रों की हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहूँगा। जैसा कि आपने पूछा है कि अब की बार आप इलेक्शन क्यों नहीं लड़ रहे हो, देखिए सुदेश भाई, पिछली बार मैंने इलेक्शन लड़ा था, गांव बस्ती का मुझे पूरा प्यार मिला था, लेकिन ज़्यादा कैंडिडेट खड़े हो गए थे, जिस वजह से कारण कोई भी रहा हो कि जिला पार्षदी का पद हमारे गांव में नहीं आ पाया था।
अच्छा अच्छा जी।
तो अब की बार मैं मुझे यही लगा कि ज़्यादा कैंडिडेट होने की वजह से यह पद हमारे गांव में नहीं आ सकता है और मैं चाहता हूं कि यह जिला पार्षदी का पद एक बार हमारे गांव में ज़रूर आए।
अच्छा जी।
जी, और ज़्यादा कैंडिडेट होने की वजह से मुझे लगता है कि यह इस बार भी संभव नहीं हो पाएगा। तो यह पहल मैं अपनी तरफ से करते हुए मैं चाहता हूं कि यह पद गांव में आए, तो मैंने अपने आप को इस दौड़ से बाहर कर लिया है और मेरी पूरी कोशिश यही रहेगी कि किसी भी तरह से ये जिला पार्षद का पद गांव में आए। और मैं और भी सभी भाई जो हमारे गांव से खड़े हुए हैं उनसे भी मैं यही प्रार्थना करना चाहूँगा कि आप एक मत बनाएं और जितना ज़्यादा हो सके कम कैंडिडेट गांव से खड़े हों और यह पद अपने गांव में लाने की कोशिश करें, क्योंकि इसी में हमारे गांव की इज्जत भी है और भलाई भी है।
बहुत ही अच्छी बात कही रंजीत भाई ने, बिल्कुल मुंह की बात छीन ली, क्योंकि हमारा गांव सौंद यहाँ पे बहुत ही बड़ा गांव है और यहाँ पे अगर एक जिला पार्षद खड़ा होता है तो उसको बनने से कोई भी नहीं रोक सकता है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे बहुत सारे जिला पार्षद खड़े हो जाते हैं, उससे क्या होता है कि हमारे गांव सौंद में से कोई भी जिला पार्षद के पद पर नियुक्त नहीं हो पाता है, क्योंकि बहुत सारे खड़े होंगे तो वोट बट जाती हैं। तो रंजीत भाई सबसे पहले ये जिक्र आया था पिछले के वीडियोज़ में कि भाई आप बैठ क्यों नहीं जाते हो, बहुत सारे और जिला पार्षद आए थे प्रोग्राम में, तो मैंने कहा था उनसे कि आप बैठ क्यों नहीं जाते हो, तो वो सभी ये कहते थे कि भाई हम तो कहते हैं बैठने के लिए, लेकिन फलाना नहीं कहता। लेकिन आज रंजीत भाई ने इस चीज़ की शुरुआत कर दी है कि जिला पार्षद पद का जो पद है हमारे गांव में आए, सौंध गांव में आए, इसलिए रंजीत भाई अब की बार इलेक्शन में खड़ा होना नहीं चाहते हैं। यही बात है रंजीत भाई?
जी भाई।
बहुत ही अच्छी बात है, समाज सेवा की ही पहल है ये एक तरह से कि गांव के अंदर कोई जिला पार्षद का पद आए, ये उनकी इच्छा है। अगला प्रश्न मैं आपसे करना चाहूँगा रंजीत भाई, जो लोग आपके साथ थे उनको किस कैंडिडेट के साथ मिलने के लिए कहोगे, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं, एक जब आदमी जब प्रत्याशी बनता है तो उसके पीछे बहुत सारी पब्लिक होती है और वो चाहते हैं कि हमारा प्रत्याशी ही जीते, तो अब आप खड़े नहीं हो रहे तो वो प्रत्याशी बेचारे कहाँ जाएंगे, तो उनके लिए आप क्या कहना चाहोगे?
जी। जी। जी जी। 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 देखिए भाई, लोकतंत्र है सुदेश भाई, और लोकतंत्र में सभी को अधिकार है अपना अपना उम्मीदवार चुनने का, अपना अपना सेवक चुनने का, तो सभी जानते हैं।
हाँ बिल्कुल।
और जो गांव की अच्छी तरह से सेवा करेगा, लोग अपने आप ही पहचान कर लेते हैं कि कौन हमारे लिए अच्छा रहेगा, कौन हमारे लिए अच्छा नहीं रहेगा।
हम्म।
तो इसमें मैं किसी पे कोई दबाव नहीं देना चाहूँगा। लोग अपने आप ही इस बात का निर्णय कर लेंगे कि इस बार इलेक्शन हमें किसके साथ वोट देनी है और किस किसकी नहीं, किसकी नहीं देनी है, क्योंकि जनता अपने आप ही अपने उम्मीदवार को पहचान लेती है कि कौन काबिल है, कौन काबिल नहीं है।
अच्छा, वोट दें, किसके साथ नहीं देनी, तो ये ये सही बात है। हाँ, मतलब कहने का एक जनता पढ़ी लिखी है और वो अपनी आ, अपनी इच्छा से मतलब अपना फैसला ले सकती है।
जी। जी जी, आज के समय में सब होशियार हैं, सब जानते हैं कि कौन उचित है कौन अनुचित है।
सही बात है, बहुत ही अच्छी बात है। तो अजीत मास्टर जी, आप कुछ पूछना चाहोगे?
हाँ जी, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि जनता से कि हमारा जो गांव है, जैसे हाथ है, हाथ में पांच उंगली है, इसमें अंगूठा श्रेष्ठ है। इन पांचों गांवों में जो जिला परिषद के हम पे जो क्षेत्र है हमारा, उसमें हमारा गांव अंगूठा है।
जी। जी।
हम किसी भी कीमत पे सीट ले सकते हैं, लेकिन कुछ लोगों की वजह से जिनमें अहम होता है, अहम भाव, उसकी वजह से हमारा जो जो जिला परिषद का पद नहीं आ रहा है। पिछली बार मैंने भी प्लान बनाया था इलेक्शन पर खड़ा होने का, खड़ा होने का कि जिला परिषद में भी होऊंगा, मेरी भी चर्चा भी चली थी, लेकिन मैं हर कैंडिडेट के पास गया था, रंजीत भाई साहब के पास गया था, उन दोनों के पास भी गया था, जो और कैंडिडेट भाग ले रहे हैं उन्हें पुराने को पता होगा। मैं भाई गांव में से एक या दो खड़े हो जाओ, मैं नहीं, मैं, मेरा नाम नहीं आए, किसी और का आ जाए, लेकिन गांव में आ जाए, मैं इस पर संतुष्ट हूँ। लेकिन किसी ने कही कि मेरी फलाने गांव में इतनी वोट है, या गांव में इतनी है, वहाँ में इतनी है, तो मतलब यह है कि रंजीत वाले भा-, भाई साहब वाली बात है कि ये गांव में लाना नहीं चाह मैं, जो चरणों चाह रहा ना ऊपर नशे निभा खींच रहे हैं, उन्हें खूब पता हुआ कि हम बन रहे हैं या ना बन रहे, उनको आत्मा बता देती गुरु जी कि मैं, मैं जीत रहा हूँ, मैं हार रहा हूँ, क्योंकि कष्ट तो करे आत्मा से परमात्मा।
जी। बिल्कुल।
बड़े में कहा बात है कि उन्हें पता रही है कि आदमी कहाँ कर बोल रहा है, तो हर कैंडिडेट पता लग जाए कि मेरी वोट कौन दे रहा हो, कौन दे रहा हो, क्षेत्र में कितनी वोट है, सबे पता हुआ कि कौन कितने पानी में, लेकिन फिर भी ले दे खड़े जाएं, अब अपने ईमान बेच दें। तो मैं सोच रहा हूँ कि भाई साहब को बहुत बहुत धन्यवाद जो चैनल पर आया और बताई कि अपने मुँह से अपनी सीट हत्या मतलब त्याग कर देना। रामायण में रामायण में भी त्याग, रामायण में भी त्याग और एक सीट करिया दोनों भैया ने कदी मोहना चाहिए, राम ने कदी मोहना चाहिए।
बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी बात है।
वहाँ के पिताजी आप दे गए सीट है, आपको नाम देके भारत राज करेगा। लेकिन राम ने कह दी बोले मैं मुँह वनवास में मैं वनवास करूँगा, कैसे ना ली और राज के ऊपर ही महाभारत हैगी द्वापर युग में। तो ये राज मतलब कोई जो होता छोटी सीट है, मेमोरी की सीट है, छोड़ने को तैयार ना है।
सही बात,
ये तो इतनी बड़ी सीट है। मैं तो भैया को बहुत बहुत तहे दिल से आभार रही हूँ कि हमारे गांव में भैया आपने पहल करी है त्याग की।
बहुत अच्छी बात,
हाँ
देखिए भाई, आपने भगवान राम का और वो महाभारत काल का जिक्र किया है।
हाँ हाँ जी
मैं उस मुकाबले का तो वो तो बहुत बड़ी बात है सोचना, वहाँ तक पहुँचना। तो ये मैं ये नहीं कहता कि ये मैंने बहुत महानता का काम किया है, मैं महान काम है ये, लेकिन जितना मुझसे हो सकता है ये एक छोटा सा काम है।
हाँ जी हाँ जी।
मुझ मेरे लिए सबसे पहले मेरे गांव की इज्जत है, है? और पद वगैरह जो कुछ भी है ये सब उसके बाद में है। पहले अपने गांव के बारे में सोचिए, उसके बाद ये महानता वाली बात है।
देखो महात्मा किसे कहते हैं? महान है आत्मा जिसकी, महान है आत्मा जिसकी, उसे महात्मा कहा जाता है। ये नहीं है कि हम त्याग, घर को त्याग कर दे और बनी में रहे तो महात्मा बन गए, नहीं। जिसकी आत्मा महान है, या वो गृहस्थ में या वो संत में, लेकिन उसकी आत्मा महान श्रेष्ठ होनी चाहिए, वही महात्मा है।
सही बात, ये तो आपका बड़प्पन है अजीत भाई।
बहुत ही अच्छी बात कही। और साथियों मैं भी आपको बता देना चाहता हूं कि आज के ज़माने में कौन ऐसा है जो लाइमलाइट में होना नहीं चाहता है, यानी कि सभी को प्रसिद्धि चाहिए, पॉपुलैरिटी चाहिए। और जब इलेक्शन लड़ते हैं तो कुछ ना कुछ गांव के अंदर पॉपुलैरिटी तो आती ही है। तो एक तरह से ये मतलब एक बड़ाई का ही काम है कि पॉपुलैरिटी को ठोकर मारना है। और रंजीत भाई ने ये बखूबी किया है अपने गांव की भलाई के लिए कि गांव में से कोई जिला पार्षद बने। तो रंजीत भाई, अगला प्रश्न मैं ये आपसे पूछना चाहता हूँ कि कहीं पैसों की तंगी की वजह से तो आप इलेक्शन नहीं लड़ रहे हो, या फिर आपको हार का डर है कि आपको पता है कि हार ही जाएंगे? कुछ लोग ऐसा भी प्रश्न कर रहे होंगे ना, तो उनको भी जवाब आपको देना होगा।
हाँ हाँ, देखिए भाई, पैसों से कभी भी इलेक्शन नहीं जीता जाता है। अगर ऐसा होता तो हमेशा पैसे वाले ही लोग इलेक्शन जीतते, चाहे वो अच्छे हों या बुरे हों।
सही बात,
ठीक है जी। इलेक्शन जीतने के लिए समाज से जुड़ा हुआ होना भी बहुत ज़रूरी होना होता है जी।
हाँ
और समाज अच्छी तरह से अच्छाई और बुराई में फ़र्क कर सकता है।
बिल्कुल,
और रही बात तंगी की, तो पिछली बार भी मेरा कुछ भी खर्चा नहीं हुआ था इलेक्शन में, और रिजल्ट आपके सामने था।
हम्म हम्म
मुझ पर बहुत बड़ी कृपा रही थी गांव बस्ती की।
हाँ
ठीक है जी, इस जिसके लिए मैं समाज का हमेशा कर्जदार रहूँगा।
सही बात,
रही बात हार की, तो पहली बात तो हार जीत गांव समाज और परमात्मा के हाथ में है, ठीक है।
बिल्कुल,
और दूसरी बात, हर खड़ा होने वाला कैंडिडेट कभी भी अपनी हार नहीं सोचता है, परिणाम तक जीत उसी की ही होती है।
हम्म उसी की होती है, सही बात है, बिल्कुल।
जी।
ये बात बहुत ही अच्छी कही, यानी कि इसमें ये कोई वजह नहीं है कि पैसों की तंगी हो या फिर हारने का वो हो। हारने का वो तो सभी को होता है, कोई ये तो है नहीं कि भाई जीतेंगे ही जीतेंगे, तो हार तो कोई भी सकता है।
जी।
तो
कैंडिडेट एक ही जीतेगा, लेकिन जितने भी कैंडिडेट जीत जीत अपने मन में सभी अपनी अपनी लेके बैठे हुए होते हैं।
सभी लेके बैठे हुए होते, हार कोई नहीं सोचता है,
हार कोई नहीं सोचता जी। हाँ, अगर पता हो भाई मैं मुझे हारना है तो फिर खड़ाई कोई नहीं होगा।
खड़ा ही कोई नहीं होगा, पैसे पैसे भी, सही बात है।
<laughs> सभी जीतते जीतते हुए कैंडिडेट होते हैं।
तो इस प्रश्न का जवाब आपको मिल गया होगा, हमें उम्मीद है। अगला प्रश्न है आपसे, क्या समाज सेवा के लिए इलेक्शन लड़ना जरूरी है? आपके हिसाब से आप क्या कहते हो इस कॉलम में?
देखिए सुदेश भाई, मैं ऐसा नहीं मानता कि समाज सेवा इलेक्शन लड़ने से या सत्ता में रहने से ही की जा सकती है। इंसान चाहे तो बिना पद के भी सेवा कर सकता है। सबका अपना अपना तरीका होता है सेवा करने का।
सही।
आप भी तो अपने बिना किसी पद के अपने तरीके से अपने चैनल के माध्यम से समाज सेवा कर रहे हैं।
सही बात,
तो सब अपने अपने तरीके से, हमारे मास्टर जी हैं अपने तरीके से सेवा कर रहे हैं, आप अपने तरीके से समाज सेवा किसी भी तरीके से कहीं भी कैसे भी की जा सकती है, लेकिन एक जुनून और एक जज्बा होना चाहिए सेवा सेवा करने का।
सही बात,
इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि इंसान किसी पद पे ही बैठा हुआ हो।
सही बात है, बहुत ही अच्छी बात है,
लेकिन गुरुजी आपने कही कि सेवा हम कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोगों की धारणा है और क्वेश्चन भी है कि अजीत मास्टर जी तो चैनल पर हमें अपने प्रवचन दे जाएं संत की रोज और चले जाएं, वे क्या समाज सेवा कर रहे हैं?
जी। देखिए, कहने वाले हर तरह की बात कहते हैं और हर किसी की बात पे इतना ध्यान भी नहीं देना चाहिए।
हाँ जी। अच्छा अच्छा।
आप अपने तरीके से अपने माध्यम से एक समाज को राह दिखा रहे हैं, युवाओं को राह दिखा रहे हैं, और ये भी तो अच्छी बात है कि आप अपने चैनल पे आके जो बात समाज को कहते हैं, सुनाते हैं, हैं, वो बहुत अच्छी बातें होती हैं, हैं, तो ये भी तो एक इंसान के ऊपर हिम्मत होनी चाहिए
सही बात,
और दो और
कोई आके ये काम भी तो करे।
सही बात,
दूसरी बात ये जी कि हम एक अध्यापक हैं, दोनों भाई, गुरुजी भी अध्यापक हैं, हम भी अध्यापक हैं।
जी। हाँ जी।
अध्यापक वह दीपक है जो स्वयं जलकर दूसरों को प्रकाशित करता है। आपने सुना भी होगा और कहावत भी है कि दिए तले हमेशा अंधेरा होता है।
बहस बहुत है।
तो बच्चों को अच्छी शिक्षा दे रहे हैं आप। बच, ये एक बच्चे समाज का, देश का भविष्य होते हैं, आप भविष्य को भी तो सुधार रहे हैं।
हाँ जी।
बहुत बहुत धन्यवाद रंजीत भाई। और साथियों, मैं आपके सामने एक प्रश्न छोड़ना चाहता हूँ। बहुत से लोग ये कहते हैं कि हम समाज सेवा करने के लिए राजनीति में उतरे हैं, तो ये मेरा प्रश्न है और आपको इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देना है। अगर राजनीति करना समाज सेवा है तो राजनीति में सैलरी क्यों? और अगर सैलरी ही मिलती है तो फिर वहाँ पे समाज सेवा क्या हुई? इस बात का प्रश्न मैं आपको आपके लिए छोड़े जाता हूँ, आपको इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देना है। अगला प्रश्न मैं रंजीत भाई आपसे करना चाहता हूँ, अभी तक आपका युवाओं के साथ कैसा सामंजस्य रहा है? क्योंकि आप इलेक्शन में रहे हो तो युवाओं की ज़रूरत पड़ती है, साथ रहना पड़ता है, तो आपके साथ कैसा सामंजस्य था आपके भाई बंधुओं का, युवाओं का?
जी भाई, जी भाई। देखिए भाई, युवाओं के साथ मेरा बहुत अच्छा तालमेल रहा है।
पिछली बार इलेक्शन जब मैंने लड़ा था तो युवाओं ने भी मेरा बहुत उत्साह बढ़ाया था और सभी भाइयों से मेरा बहुत अच्छा प्यार है।
अच्छा। हम्म।
आज तक मुझे तो नहीं लगता कि मेरी किसी भी भाई से कभी भी कहीं कोई अनबन रही हो।
सही बात।
मैं और मैं ये चाहता हूँ कि ये प्यार हमेशा ऐसे ही बना रहे।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात। और युवा बहुत ज़रूरी होते हैं क्योंकि युवा हमारे समाज की नींव होती है।
और युवा बहुत ज़रूरी होते हैं जी।
बैकबोन।
अगर हमारे समाज की नींव कमज़ोर होगी, यानी कि युवाओं की तरफ से हम कमज़ोर होंगे, तो समाज रूपी जो भवन है, जो इमारत है, जो बिल्डिंग है, जो जो हमारी इमारत है, उसका निर्माण अच्छी तरह से नहीं हो पाएगा। वो ज़्यादा दिनों तक अपने स्तंभों पर टिक नहीं सकती है। अगर युवा मजबूत हैं, स्ट्रांग हैं, तो इसका मतलब हमारे समाज रूपी जो नींव है वो मजबूत है और समाज रूपी जो बिल्डिंग है वो ज़्यादा दिनों तक, युगों युगों तक ठहर जाएगी। तो युवाओं का बहुत बड़ा योगदान होता है राजनीति में भी और समाज सेवा में भी, समाज को सुधारने में भी, समाज को सही राह दिखाने में भी। युवा बहुत ज़रूरी होते हैं समाज के लिए। अगला प्रश्न है रंजीत भाई, आपको क्या लगता है कौन जीतेगा गांव में से? क्योंकि आप तो बैठ गए हो और आपका किसकी तरफ मतलब रुझान है, जनता ये भी जानना चाहती है कि भाई जिसके पीछे हम लगे हुए थे, जो हमारा प्रतिनिधि था रंजीत भाई, अब उसके हिसाब से कौन जीतेगा गांव में?
जी।
क्योंकि आपके इस फैसले से लोगों का रुझान उसकी तरफ बढ़ सकता है, हो सकता है, तो बताइए।
समर्थन के लिए।
देखिए सुदेश भाई, ये मैं कैसे बता सकता हूँ, जो भी भाई गांव समाज के मन भाएगा और लोगों को लगेगा कि हाँ ये समाज को एक नई दिशा दिखा सकता है, समाज को एक साथ लेकर चल सकता है और काबिल है, समाज उसे अपने आप ही चुन लेगा और वो ही जीतना चाहिए।
हम्म, सही बात है, सही बात है।
जी।
यानी कि आप सबको सबको चाहते हैं, यानी कि आपकी तरफ से एक की तरफ कोई फेवर नहीं है।
जी। मैं चाहता हूँ कि कोई अच्छा इंसान निकल के आए और जो समाज को एक एक साथ लेकर चल सके, समाज के काम करवा सके, बहुत अच्छा
सही बात है,
और गुरु जी ऐसा भी तो हो सकता है कि ये चार पाँच छः सात जो खड़े हैं इनमें से फिर बाजी कोई और मार जाए।
कैंडिडेट साबित हो।
बिल्कुल हो सकता,
मेरे विचार से क्यों?
मुझे तो मुझे जिस हिसाब से कैंडिडेट नए नए निकल रहे हैं और जिस हिसाब से खड़े हुए हैं, मुझे तो लगता है कि ऐसा ही हो सकता है।
हाँ हाँ जी। हाँ लेकिन औचित्य हिसाब से जो मतलब संस्कारवान हमारा गांव है, समाज जो बन रहा है, मेरे विचार से इन बार इन्हें मिलके एक बैठक करनी चाहिए और बैठक में निर्णय इन चार और पांच जो खड़े हैं उनमें से एक आदमी का दिया जाए, पर्ची उछाली जाए, उसमें जिसका नाम आ जाए वो ठीक है। अगर फिर भी नहीं मानते हैं तो उसका डिसीजन फिर हम करेंगे।
यह तो सभी भाइयों को मिलजुल के सोचना चाहिए या फिर गांव बस्ती को यह बात देखनी चाहिए कि जिस हिसाब से अगर कैंडिडेट ज़्यादा होंगे तो फिर वही पिछली बार वाली हालत हो, हो जाएगी।
हाँ हाँ पिछली बार हाँ बाजी बाजी मारने के हिसाब लग रहे हैं।
ठीक है जी।
हाँ जी।
हाँ।
सही बात है। और अगला प्रश्न जी आपसे ये है रंजीत भाई, अब की बार आप इलेक्शन में खड़े नहीं हो रहे हो, तो जनता ये भी जानना चाहती है क्या अगली बार आप खड़े होंगे या नहीं होंगे?
देखिए भाई, ये तो समय ही बताएगा, भविष्य के बारे में मैं अभी कैसे बता सकता हूँ, तो ये तो समय ही बताएगा जी।
सही बात है, यानी कि अभी आप नहीं कह सकते कुछ भी, हो सकता है खड़े भी हो जाएं, हो सकता है नहीं भी हो सकते हैं।
जी।
तो अगला प्रश्न मैं पूछना चाहता हूं अभी आपसे, आपके हिसाब से अगला प्रश्न पूछने से पहले थोड़ा सा वेट करते हैं।
तो ब्रेक के बाद हम फिर से आए साथियों। अगला प्रश्न है रंजीत भाई, आपके हिसाब से सरकार को किसानों के हित में क्या कदम उठाने चाहिए?
जी।
बताइए जरा।
जी सुदेश भाई, इस बात की तो कोई गुंजाइश ही नहीं है कि किसान हित में क्या क्या कदम उठाने चाहिए।
हम्म।
मुझे लगता है कि किसान हित में जो भी अच्छा हो सकता है और सरकार कर सकती है, सरकार पूरी ईमानदारी के साथ वो सब काम कर रही है जो किसान हित में होने चाहिए।
हम्म। अच्छा जी, यानी कि मतलब अपनी तरफ से प्रयास सरकार कर रही है।
जी। जी, अपनी तरफ से सरकार पूरे प्रयास कर रही है और आने वाले समय में और भी बहुत अच्छा अच्छा होने वाला है किसानों के साथ, हैं, बहुत अच्छे काम होंगे।
अच्छा अच्छा।
मोदी जी का जो नारा है कि वह 2022 तक किसानों की आमदनी भी दुगनी करनी है, तो वो भी ज़रूर सार्थक होगी, लेकिन हमें थोड़ा सा सब्र रखना तो पड़ेगा ही।
हम्म। सही बात, सही बात है, बहुत अच्छी बात है। अगला प्रश्न है रंजीत भाई, मैंने देखा है फेसबुक पर पोस्ट है आपकी, आपकी कोई दुकान भी है, यानी कि इस वर्कशॉप है शायद इस टाइप की है, किस तरह का सामान आप वहाँ पर सेल करते हो, जनता को ज़रा ये भी बताएं, क्योंकि ग्रामीण जनता है जो हमारे वीडियोस को देखती है और अगर आप उनके मतलब की कोई चीज़ यहाँ पे सेल करते हो तो शायद वो फ़ायदा उठा सकते हैं, उसके बारे में बताएं ज़रा।
जी हाँ भाई। देखिए भाई, अपना रोज़गार भी बहुत ज़रूरी होता है, तो मैंने अपनी एक छोटी सी वर्कशॉप लगाई हुई है जिसमें हम बाइक ट्रॉली है, ट्रैक्टर वाली ट्रॉली है।
बिल्कुल। बाइक बाइक ट्रॉली कैसी होती है?
बाइक ट्रॉली जो बाइक के पीछे अपने हम खेतों से अपना चारा वारा लाने के लिए इस्तेमाल करते हैं।
अच्छा अच्छा,
छोटी ट्रॉली बोलते हैं।
हाँ, जैसे हम मोटरसाइकिलों पे अब ज़्यादातर ट्रेंड चला हुआ कि हम चारा मोटरसाइकिलों से लेके आते हैं, तो वो रोड पे जाते हैं तो काफ़ी चौड़े में आता है, तो खतरा होता है बाइक वाले के लिए भी और राहगीरों के लिए भी।
हम्म। सही बात है, सही बात है।
तो उससे बहुत सहूलियत हो जाती है कि हम बाइक के पीछे उसको लगा के और अपना चारा उसमें रख के ले आते हैं। उसमें खर्चा भी बहुत कम होता है कि भाई चारा ले लाने के लिए ट्रैक्टर भी ले जाना पड़ता है, और लेकिन अब ऐसा भी चल रहा है कि बच्चा भी अपना बाइक लेके खेतों की तरफ जा रहा है, तो चारा भी आ जाता है और खर्चा भी बहुत कम है
हम्म। हम्म।
टू बर्ड्स
उसमें।
सही बात है,
हाँ
स्टोन, एक तीर दो निशाने हो जा।
यानी कि मतलब उससे बाइक में कोई नुकसान नहीं होता रंजीत भाई?
जी नहीं, बाइक में उससे कोई नुकसान नहीं है मेरे हिसाब से तो।
अच्छा,
चारा भी थोड़ा सा ही आता है, ज़्यादा चारा भी नहीं होता है और अपना काम भी निकल जाता है जी उससे, दिक्कत कोई नहीं होती है जी।
कोई दिक्कत नहीं होती बाइक में।
हाँ, और हम ट्रैक्टर ट्रॉली बनाते हैं, कृषि के काम में आने वाले उपकरण जैसे कि हैरो है, कल्टीमीटर है, और जो है कि बिजाई की मशीन है।
अच्छा, और क्या होता है जी ट्रॉली? अच्छा।
हाँ, बिजाई की मशीन है, ये सब हम बनाते हैं अपने वर्कशॉप में।
अच्छा जी, बिजाई की मशीन। अच्छा, और शायद चारपाई भी देखी थी मैंने बनाई लोहे वाली।
जी हाँ, चारपाई भी बनाते हैं।
और पंखा, मोटर, कूलर।
अच्छा अच्छा, और और क्या था उसमें?
जी, अभी मैं प्लान कर रहा हूँ कि आगे से हम कूलर की कूलर भी बनाएंगे और जैसे कि हमारी गोदरेज की अलमारी होती है, ये भी बनाएंगे।
अच्छा अच्छा, यानी कि बहुत ही अच्छा काम आपने यहीं पे किया हुआ है।
जी।
तो साथियों, आपको शहर जाने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपको ये चीज़ें चाहिए तो आप रंजीत भाई की दुकान पर, शॉप पर जा सकते हैं, वहाँ से आपको वाजिब दामों में आपको ये सामान मिल जाएंगे और गांव के ही हैं, ये भी नहीं है कोई, और अच्छी तरह से आपको ये सारी चीज़ें मिलने वाली हैं वहाँ पर।
अगला प्रश्न है रंजीत भाई, क्या आपसे गांव के जिला पार्षद उम्मीदवारों ने तो दबाव नहीं बनाया बैठने के लिए, या फिर पैसे वगैरह लेकर आप बैठे हों? लोग जानना चाहते हैं, <laughs> क्योंकि लोगों के मन में ये बात रहती है, ख्याल रहते हैं कि रंजीत भाई ने शायद कहीं पैसे वैसे ले लिए हों इसलिए बैठ गए हों, या फिर जो जिला पार्षद हैं और उन्होंने दबाव बना दिया हो इसलिए शर्मा हजूरी बैठना पड़ गया हो, तो इसके बारे में बताएं।
देखिए सुदेश जी, ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरे ऊपर कोई भी कभी भी किसी तरह का दबाव नहीं बना सकता और ना ही मैं कभी कोई काम किसी के दबाव में आकर करता हूँ।
हम्म,
रही बात पैसों की, तो मेरे और मेरे परिवार के बारे में सभी जानते हैं जी, और मेरे और मेरे परिवार के बारे में सब जानते हैं और अपन मैं अपनी मेहनत पर यकीन करता हूँ।
सही बात,
ठीक है, परमात्मा की इतनी कृपा रही है कि मुझे कभी किसी के सामने हाथ फैलाने की ज़रूरत ना पड़े।
सही बात,
मैं मैं अपनी मेहनत और अपने पूर्वजों के किए हुए कामों और अपने द्वारा किए हुए कर्मों पर विश्वास करता हूँ। भगवान की कृपा से कभी कोई ऐसा वक्त नहीं आया कि मुझे किसी के सामने हाथ फैलाना पड़े और मैं परमात्मा से कृपा प्रार्थना करता हूँ कि परमात्मा मुझ पर हमेशा ऐसी कृपा बनाए रखे।
बहुत ही अच्छी,
तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि कभी किसी से पैसे लेके कोई बैठने वाली बात आई हो या कुछ भी, ऐसा कुछ भी नहीं है।
ऐसा कुछ भी नहीं है, ना ही किसी मतलब जिला पार्षद का कोई प्रेशर आप,
जी नहीं नहीं नहीं, इस बात का तो मेरे ऊपर कोई प्रेशर ही नहीं है किसी का भी।
मतलब अपनी मर्जी से आप।
नहीं, हाँ जी बिल्कुल, ये मेरा अपना फैसला, निजी फैसला है जी। और ये मैंने जो मैंने आपने पहले भी सवाल किया था, वो ही गांव समाज के हित में और यही चीज़ सोचकर मैंने ये अपना अपने आप को इस दौड़ से बाहर किया है कि एक बार ये जिला पार्षद के बाद किसी भी तरीके से आए, लेकिन अपने गांव में आना चाहिए।
सही बात, सही बात है, यानी कि जिला पार्षद ही आनी चाहिए, आप इसीलिए बैठे हो।
जी जी
बहुत ही अच्छी बात है अजीत मास्टर जी,
हाँ जी। एक क्वेश्चन और होगा जनता के मन में, मुझे पता है कि जनता बड़ी होशियार है जी, कहीं आप शिक्षित के वजह से तो नहीं आ रहे जी। जैसे कि अब लेडीज सीट है तो लोगों की क्वारी होगी कि जो आपकी धर्मपत्नी है भाभी जी कहीं इस भाग में इस वजह से नहीं ले रही हैं कि अनपढ़ है या बस इस क्वारी को दूर कर दी।
जी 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 नहीं अजीत भाई, ये ऐसा कुछ भी नहीं है।
हाँ जी।
जो मेरी धर्मपत्नी है, मेरी बीवी है, वो बीए तक पढ़ी हुई है।
हाँ जी। हम्म। अच्छा जी।
हाँ, और कोई भी भाई आप भी देख सकते हैं, ये कोई भी देख सकता है जी, वो पढ़ी लिखी हुई।
अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ तो ये हाँ ये मेन क्वेश्चन था जो मैं, मेरे मन में था। तो मैं मेरे मन में हाथी का पाम जब है, हाँ तो हाथी के पाम में सबको पाम है।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
सही बात, बहुत ही अच्छी बात है और ये एक प्रश्न होगा भी किसी के मन में ज़रूर। अगला प्रश्न है आपसे रंजीत भाई, नए कैंडिडेट जो हैं वो ये कह रहे हैं कि रंजीत बैठ गया है, रंजीत भाई हैं जो बैठ गए हैं और हमको इलेक्शन में आने के लिए बोला है उन्होंने, क्या ये क्वेरी सही है?
जी नहीं, अगर कोई उम्मीदवार यह कहता है कि रंजीत बैठ गया है तो उनको यह बात भी ध्यान में रखनी चाहिए कि बैठ गया है तो खड़ा ही नहीं हो सकता है।
हम्म, हम्म, सही बात है।
ठीक है जी। भाई मैंने अपने आप को इसलिए इस दौड़ से बाहर किया है कि मैं चाहता हूं कि यह पद एक बार हमारे गांव में आए और सब यह कहते हैं कि सौंध में ज़्यादा खड़े हो जाते हैं, इसलिए कोई नहीं जीत सकता।
हम्म, सही बात,
पिछली बार गांव बस्ती ने मेरे ऊपर और मेरे परिवार के ऊपर बहुत बड़ा उपकार किया था।
हम्म,
तो पिछली बार की तो हाँ पिछ, पिछली बार की तो मुझे भी पता है कि कई केस मेरे सामने आए हैं और मैं भली भांति परिचित हूँ जो जो मैदान में भाग लिए थे प्रतियोगिता में और एक एक कैंडिडेट थे वाकई में कौन कैसो कितने पानी में और क्या तरीका तो इलेक्शन न रहो।
उपकार के हाँ।
जानबूझ के हमारे गांव में तो जिला पार्षद गए हो जी, ऐसे आप मानो या मत मानो, क्यों मैं आंखों देखी कानों सुनी बात पर यकीन करता हूँ, अन्यथा किसी पर नहीं करता। और मैं अब चैनल के माध्यम से किसी समझने वाला समझ को होगा कि अजीत कौन तो कह रहा हो कैसे कह रहा है, ये संदेश सब पहुँच को होगा। और रही बात उसकी जी कि है कोई दधीची जाने अपनी हड्डी में बलिदान दे दियो, वज्र वज्र बनायो, है कोई महाराज से भी जो मतलब आज बलिदान दे सके। सब पंचायत करने का आ जाए बोल बा फलाना हम ठाड़े अहम बन रहो है, क्या कर देखो कौन सो। हम तो भैया को बड़ा एहसान मान रहे कि हमारे गांव में आवे, हम जिला पार्षद सीट ला में, लेकिन सब कंगूरे की ईंट देख रहे, नीम की ईंट कोई देख ही ना रहा हो।
ये कंगूरा क्या होता है मास्टर जी, इसको समझाओ पहले।
कंगूरा होता मंजिल की सबसे ऊपरी ईंट जो होती है, जो खूबसूरत इमारत है, उसके ऊंचाई को देखना, और नीम होती है जो उसमें दबी रहती है, वो नीम की ईंट निकाल दो सब इमारत ढेस में छा जाएगी।
हाँ, तो ऐसे बोला करो ना, कंगूरा ना।
तो यही बात है सुदेश भाई कि अब की बार भी ज़्यादा कैंडिडेट हो रहे हैं तो मुझे तो नहीं लगता कि यह संभव हो पाएगा।
सही बात है,
ठीक है, मैं चाहता हूँ कि यह संभव हो, इसलिए ये पहल मैंने अपनी तरफ से की है। ठीक है, उम्मीदवार कोई भी हो लेकिन अच्छा हो और गांव से हो, तो इसका तो कोई मतलब ही नहीं रहा कि मैं किसी को खड़ा करूँगा।
बहुत ही अच्छी बात। हम्म, सही बात।
अगर मैं किसी को खड़ा करता तो मैं खुद ही खड़ा हो जाता।
हाँ, खुद ही खड़े हो जाते।
आपको रिजल्ट पिछली बार का भी रिजल्ट पता है कि पिछली बार भी क्या रिजल्ट था। गांव बस्ती ने मुझे बहुत पूरा, पूरा प्यार दिया था। तो इस इस बात का तो कोई मतलब ही नहीं है। और ये आप भी जानते हैं कि कौन कितने पानी में पिछली बार था और अब भी कौन कितने पानी में है।
हाँ जी, सही बात है, बहुत ही अच्छी बात है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि रंजीत भाई अगर बैठ गए हैं तो किसी और से कह रहे होंगे खड़े हो जाओ। अगर किसी और से कहेंगे तो ये तो वही बात हो जाएगी कि बहुत सारे कैंडिडेट फिर से खड़े हो जाएंगे, जबकि रंजीत भाई इसीलिए बैठे हैं कि गांव के अंदर ज़्यादा कैंडिडेट ना रहें और गांव के अंदर जिला पार्षदी का पद आ जाए। अगर गांव के अंदर जिला पार्षद पद को लाना चाहते हैं तो ये फिर दूसरे से क्यों कहेंगे कि आप भी खड़े हो जाओ? तो ये क्वेरी बिल्कुल गलत है अगर आप ये सोचते हो तो। अगला प्रश्न है रंजीत भाई, आप पिछले पाँच साल जनता के बीच में नहीं दिखे, ये लोगों का कहना है कि भाई आप पाँच साल पिछले जो गुजरे हैं जनता के बीच में नहीं देखे। जैसे कि कबड्डी को खेल होता है, खेल होते हैं और समाज सेवा है, मच्छरदानियाँ बांटी गई थी वहाँ पे भी नहीं दिखे, कोरोना काल है और पेंशन वेंशन बनवाने में भी आप नहीं दिखे और राशन कार्ड वगैरह बनवाने में। तो आपकी सरकार, सरकार भी थी बीजेपी, क्योंकि आप बीजेपी में हो तो फिर भी आप नहीं दिखे, तो लोगों की क्वेरी ये है, इनके बारे में जवाब दें थोड़ा।
देखिए भाई, हम कौन हैं कुछ करने वाले, हम तो एक जरिया मात्र हैं। जितना समाज सेवा के लिए बन पड़ता है मैं ज़रूर करता हूँ जी। और ज़रूरी नहीं कि जो काम हमने किया है उसका एक पोस्टर बना के ही सबके सामने दिखाया जाए।
आपने पूछा तो बता देता हूँ, कई बार मैंने आँखों के कैंप लगाए हैं, उसमें बहुत से लोगों ने अपने आँखों के निःशुल्क ऑपरेशन भी कराए हैं और बहुत से लोगों की, बहुत लोगों की जांच भी हुई है और कई बार कैंप लगे हैं आँखों के। और जैसा मुझसे बन पड़ता है मैं ज़रूर करता हूँ।
बहुत ही अच्छी बात है।
जी।
तो आंखों के कैंप लगाए, उसके बाद आ, आप मच्छरदानियाँ बांटी गई थी, कोरोना का काल था, कोरोना का समय चला हुआ था, उसमें कुछ किया थोड़ा बहुत?
जी। मच्छरदानियों की बात रही, मच्छरदानियाँ एक स्वास्थ्य विभाग की तरफ से आई थी, तो उसमें तो ये ज़रूरी नहीं है, उसमें तो आंगनबाड़ी वाली, आंगनबाड़ी वालों का काम है जी, स्वास्थ्य विभाग का काम है, महकमे का काम है, उसमें हम जाके अपनी पंचगिरी दिखाएं तो यह भी एक उचित बात नहीं है।
सही बात है। बिल्कुल बात सही है, बिल्कुल सही, बिल्कुल।
ठीक है जी, यह तो एक प्रशासन का काम हुआ। रही बात से कोरोना काल की आपने पूछा है, तो कोरोना काल में आप सबको पता है जब लोगों को घरों से बाहर निकलने में डर लगता था और घरों से बाहर नहीं निकल रहे, रहे थे, तो मैंने अपने भाइयों को साथ लेकर गांव की गली गली में जाकर सैनिटाइजेशन का काम किया था और कई बार किया था, यह आपने भी देखा है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और जैसा कि आपने पूछा पेंशन और राशन कार्ड की, तो अब इसमें बिचौलियों की ज़रूरत ही कहाँ रही है, हर काम अपने आप हो रहा है।
सही बात है।
लेकिन यह मैं ये कहूँगा इस यहाँ पे आके कि यह थोड़ी सी कमी हमारी भी है कि हम खुद तो बाहर जाना नहीं चाहते, हम कह देते हैं कि भाई आप ये काम जाके हमारा थोड़ा बहुत खर्चा होगा, ये काम करा दो।
हम्म। सही बात है।
हमें खुद जाना चाहिए, हम खुद कराएं अपना काम जाके, तो बिचौलियों की तो कहीं ज़रूरत ही नहीं रही है। जो पात्र है उनको कुछ भी करने की, कुछ भी वो ज़रूरत नहीं है किसी से सिफारिश लगाने की।
सही बात।
पात्र हैं, आपने देखा होगा हमारे गांव में नौकरियां भी लगी हैं, बिना किसी सिफारिश के भी लगी हैं।
हम्म हम्म।
तो पात्र जो लोग हैं उनको कुछ ऐसी ज़्यादा कोई परेशानी नहीं है।
ज़्यादा कोई परेशानी नहीं है।
हाँ, लेकिन खुद जाके खुद कराएं अपना काम तो काम होगा।
सही बात है।
अगर नहीं होता है तो फिर सोशल मीडिया है और बहुत सी ऐसे रास्ते हैं जहाँ पे आप अपनी शिकायत कर सकते हैं, तुरंत कार्रवाई होती है।
हम्म हम्म बहुत बढ़िया।
जी।
लेकिन रंजीत भाई, कुछ लोग जनता की पेंशन बनवाते हैं, राशन कार्ड बनवाते हैं, यानी कि बड़ाई अपने अपनी तरफ करते हैं कि जिससे कि वोटर है वो ये कहे कि भाई हमारा राशन कार्ड उसने बनवाया था या फिर हमारी पेंशन उस फलाने आदमी ने बनवाई थी।
जी। जी। हम्म।
यानी कि स्कीम तो सरकारी है, सुविधा सरकार दे रही है, लेकिन उसका फ़ायदा कुछ लोग बीच में उठा जाते हैं कि भाई मैंने करवाया है।
हाँ। देखिए, वो फ़ायदा उस चीज़ का उठाते हैं कि हमें इन चीज़ों की अभी ज़्यादा जानकारी नहीं है, हमें अपने इन चीज़ों की जानकारी बढ़ानी चाहिए और ख़ुद जाके अपना काम कराना चाहिए, हमें बीच में किसी की ज़रूरत ही नहीं है।
हम्म। सही बात है।
जी।
यानी कि मतलब ये जो पेंशन है और ये बहुत सारी जो सुविधाएं मिलती है, ये कोई पंच सरपंच अपनी तरफ से तो देते ही नहीं है, ये तो सरकार की तरफ से आता है।
नहीं। जी, सरकार की तरफ से होती है, इनमें इनकी कोई ज़रूरत ही नहीं है।
और फिर इसमें जब ये लोगों से ये कहते हैं कि हमने आपकी पेंशन बनवाई, ये किया, तो ये सरासर नाइंसाफ़ी है जनता के साथ।
जी।
क्यों? क्योंकि ये सारी सुविधाएं सरकार की तरफ से आती हैं, बीच में सिर्फ माध्यम बनते हैं ये जनता तक पहुंचाने का।
जी।
जबकि आज का ज़माना ये है, इंटरनेट का ज़माना है, जनता खुद भी जा सकती है अपनी इन सुविधाओं को लेने के लिए।
जी। जी।
तो ये ज़रूरी नहीं कि आप किसी के थ्रू ही कोई काम करवाएं, ये सारी सुविधाएं सरकार आपको दे रही है।
अंधा बांटे रेवरी फिर फिर अपनों को दे। तो भैया सरकार में तो ऐसी है, मैंने कि कहीं ना कहीं तरीका लाभ हो, सब तरीका लाभ लेना चाह रहे हैं, वोट बनवा रहे हैं, ऊपर तो कमीशन भी खा रहे हैं। कोई भी ऐसा ना है जो मतलब एक बस बनवा रहा हो। और हालांकि सब पता है कि अब सी एस सी सेंटर पे बन रही है और मतलब खूब बन रही है, फ्री में बन रही है पेंशन, फिर भी मैं बनवा दूंगा, फलान कर दूंगा, इतने रुपये दे जाइयो, घर आ जाइयो, राशन कार्ड बनवा दूंगा, फलान चीज़ करवा दूंगा। मच्छरदानी में कितनी धांधलीबाजी चली और सैनिटाइजिंग कहीं करवाया होगा हमने, भाई साहब ने करवाया, हमने पहले बताई कि भाई साहब ने अपनी निजी संपत्ति करवाया हो। ऐसा कोई है जो दस रुपये लगा दे गांव में? मैंने पहले बताई एक लट्टू अगर बल्ब कहीं अंधेरा है तो वह बल्ब लगा सकें, पचास सौ रुपये का बल्ब आवे और ना तो पचास रुपये का मतलब दस रुपये का बल्ब आ जाए लोकल वालो वह भी लगा सके, कब उजाला तो है जाएगा। ये सिर्फ अधर खामे सेकती है सेकें, बोल हाँ अब सीख जाएगी हमारी। जब ना देखेंगे कौन से टाइम पर कहाँ बात करनी चाहिए।
चलो, बहुत बढ़िया बात रखी। और अगला प्रश्न रंजीत भाई मैं आपसे करना चाहता हूँ और अंतिम है, अगर जनता और बाकी के जो कैंडिडेट हैं वो भी अगर आपको आगे लाना चाहें तो आप क्या आओगे आगे? दोबारा से कहें कि भाई आप आगे आओ, आप भी इलेक्शन लड़ो, और जनता भी आपसे अगर रिक्वेस्ट करे, क्योंकि बहुत सौ बहुत सारे लोगों के मन से जुड़े हुए होते हैं कैंडिडेट से, उनका मन होता है कि जैसे कि आप हाँ, आप खड़े थे तो भाई रंजीत भाई खड़े होने चाहिए, हम उन्हीं को वोट देंगे, किसी और को नहीं दे सकते। तो ऐसे लोगों से आप क्या कहना चाहोगे? और मान के चलिए कुछ कैंडिडेट भी अगर आपसे कहना चाहते हैं कि भाई रंजीत भाई आगे आओ आप, हम आपके साथ हैं, तो उस परिस्थिति में आपका क्या डिसीजन होगा?
देखिए भाई साहब, मेरा तो सबसे बड़ा उद्देश्य यही है कि यह पद अब की बार हमारे गांव में आ जाए।
अच्छा,
ठीक है, मैं परमात्मा से भी यही प्रार्थना करता हूँ कि ये जिला पार्षद का पद एक बार हमारे गांव में अब की बार आ जाए।
बहुत
मुझे इस चीज़ से कोई जलन, कभी कोई ईर्ष्या नहीं है कि भाई रंजीत नहीं तो कोई और भी नहीं।
सही बात।
जी, और यह आपने बहुत ही कठिन सवाल पूछ लिया है, लेकिन मैं इतना ही कहूँगा कि मैंने हमेशा जनता और समाज को और सर्वोपरि माना है। तो
अब की बार मतलब आप यहाँ पे पद लाना चाहते हो जिला पार्षद,
हाँ, अब मेरा यही है कि अब की बार ये जिला पार्षद के पद हमारे गांव में आए।
बहुत ही अच्छी बात। लेकिन रंजीत भाई, हमने भी देखा कई बार एक दूसरे को देखकर कैंडिडेट जलते रहते हैं, बहुत ही ज़्यादा जलते रहते हैं, और आपने उन सभी लोगों से अलग हटके कुछ काम किया है, यानी कि लीक से अलग हटके आपने सोचा है समाज के लिए, और भला ही सोच रहे हो आप, क्योंकि आप खड़े होते हो तो कोई भी यहाँ पे बनने वाला नहीं है, और आप बैठते हो और आपको देखकर एक दो और बैठ जाता है कोई, तो ये पद सौ परसेंट सौंद गाँव के अंदर आता है। तो आपने ये भलाई के ही लिए सोचा है, गांव की और आप लोगों की भलाई के लिए, और बहुत ही अच्छी बात है, हम दिल से सम्मान करते हैं रंजीत भाई का, तहे दिल से सम्मान करते हैं, क्योंकि इंसान ऐसा भी होना चाहिए जो दूसरों को देखकर खुश रहे और दूसरों को भी आगे बढ़ाना चाहे और अपने गांव को आगे बढ़ाना चाहे, अपने समाज को आगे बढ़ाना चाहे। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे नहीं होते हैं, वो चुनाव में भी पड़ जाते हैं लेकिन उनको सिर्फ अपना अपना दिखता है, उनको किसी समाज से ना गांव से ना किसी से कुछ लेना देना नहीं होता है। और यहाँ पर बहुत ही एक मतलब कहते हैं ईमानदारी का प्रतीक बने हैं भाई रंजीत भाई, आप सभी लोगों के लिए, गांव के युवाओं के लिए, क्योंकि जो गांव की तरफ और समाज की तरफ सोचता है, इसका मतलब उसने सभी की तरफ सोचा है, कैंडिडेट्स की तरफ भी सोचा है, गांव के नौजवान भाइयों की तरफ भी सोचा है, गांव की भोली भाली जनता की तरफ भी सोचा है। और ये गुण आज हमें रंजीत भाई के अंदर दिखे। नहीं तो ज़्यादातर नेताओं की ये होड़ होती है कि भाई मैं आगे निकलूं, सामने वाला गिर जाए किसी भी तरह से, मैं आगे जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पे ये बात रंजीत भाई के अंदर मन में बिल्कुल भी नहीं आई। उन्होंने स्पष्ट कह दिया कि गांव के अंदर जिला पार्षद पद का जो पद है वो आना चाहिए, चाहे मैं उसमें बनूं या ना बनूं, मेरे गांव की नाक ऊंची होनी चाहिए। यही तो चाहिए नेता के अंदर, और क्या चाहते हो आप लोग? नेता के अंदर यही चीज़ें चाहिए होती हैं और ये खूबी भाई रंजीत के अंदर है बखूबी। रंजीत, हाँ, अजीत मास्टर।
हाँ जी, ये एक रण क्षेत्र है और यह रण क्षेत्र में कोई प्रतिद्वंदी दूसरे प्रतिद्वंदी को जो नहीं कहेगा कि भाई सामने से हट जा, ये उसे खुद निश्चय करना पड़ेगा। हाँ, हालांकि जनता भाई साहब से कह देगी आप खड़े हो जाओ, समर्थन कर देगी, आपके पास आ जाएगी, लेकिन जो कैंडिडेट हैं, जो आपके प्रतिद्वंदी हैं, वो कोई भी नहीं आ सकता। क्यों? उनमें अहम इतना है कि हम बन रहे हैं, हाँ मतलब का आज जाम है, अपनो दुश्मन मतलब अपनो बैरी खड़े करें, अहम भाव है। तो यह हमारे मैं कह रहा हूँ और सब पता है कि कोई नहीं आवेगा, जनता जरूर आ जाएगी आपके पास, भाई साहब आप खड़े हो, आप क्यों त्याग कर रहे हो, क्यों कर रहे हो, लेकिन आपको एम यू है कि उद्देश्य कि हमारे गांव में आवे, लेकिन वे लाना नहीं चाहे। क्यों? आधे से तो ऐसे ठाड़े जिनके डेढ़ वोट ना है, इनके डेढ़ वोट ना, और वे जानते हैं मतलब हाँ हम तो जीते पर ही हैं।
देखिए मास्टर जी, अहम से कभी सफलता नहीं मिल सकती, ठीक है जी।
हाँ जी, हाँ जी,
हमें अपने मन से और अपने दिलो दिमाग से अहम और अहंकार तो निकालना ही पड़ेगा।
हाँ जी।
जब ही हम किसी मुकाम पे पहुंच सकते हैं तभी हमें कोई सफलता मिल सकती है।
सही बात है, बहुत ही अच्छी बात रंजीत भाई।
अहम से कभी कोई सफलता नहीं मिल सकती।
तो आज मैं आपको बता देना चाहता हूँ, मैं थोड़ा यहाँ पे उत्साहित भी हुआ हूँ। एक ग्रेटनेस फील होती है जब किसी ऐसे व्यक्ति के साथ हम कोई काम करते हैं या बैठते हैं या बातें करते हैं। रियल में ही आज मैं तहे दिल से सम्मान करने का मन करता है रंजीत भाई को, और सच में ही वो सम्मान करने के, करवाने के योग्य भी हैं। आप लोगों को भी दिखाई दे रहा होगा सारी चीज़ें, सारी बातें। कोई भी, मैं आपको एक बात फिर बता देता हूँ, कोई भी लाइमलाइट को छोड़ना नहीं चाहता है। आज का ज़माना ये है, यानी कि पब्लिक की नज़र में आना चाहता है, चाहे पैसे फूक जाए, चाहे खेत फूक जाए, चाहे घर फूक जाए। लेकिन ऐसे लोग बहुत ही सारे लोगों में इक्का दुक्का होते हैं जिन्हें लाइमलाइट से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये चाहते हैं कि हमारे गांव का भला हो और हमारे गांव में से कोई प्रतिनिधि निकल कर सामने आए और हमारे गांव का नाम रोशन हो। अंत में रंजीत भाई, मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ। देखिए, अभी तो आप खड़े नहीं हो रहे इलेक्शन में, लेकिन हो सकता है आगे खड़े हों या फिर जनता के सानिध्य में तो आप रहते ही हो हमेशा, तो आप अपनी प्यारी जनता से आप क्या कहना चाहोगे, क्या संदेश देना चाहोगे, जनता के लिए आपका संदेश क्या है?
देखिए, खड़ा होना नहीं होना ये तो बात की बात है, लेकिन मैं कहना चाहूँगा कि अपना काम ईमानदारी से करें। अपने चाहे हम राजनीति में हैं, चाहे हम व्यापार में हैं, चाहे हम किसी भी धंधे में हैं, हमें अपने हिस्से की ईमानदारी अपने पास रखनी चाहिए और हमें अपना हर काम ईमानदारी से करना चाहिए।
सही।
सभी भाइयों में प्यार बना के रखना चाहिए।
सही बात।
कभी किसी से द्वेष भावना और इन चीज़ों से कभी ज़िंदगी नहीं चलती है। ज़िंदगी हमेशा प्यार से चलती है और हमेशा हमें प्यार से रहना चाहिए।
बिल्कुल। तो साथियों, अंत में मैं यही कहना चाहता हूं कि भाई मज़ा आ गया इंटरव्यू में, रियल में ही बहुत ही अच्छा लगा और बहुत ही अच्छी तरह से जवाब दिए रंजीत भाई ने। और अजीत मास्टर जी, कुछ आप कहना चाहोगे अंत में?
मैं तो गुरु जी यही बात कहूँगा कि भैया भाई साहब को बहुत बहुत उपकार है कि मैं जितने त्याग करे हुआ है, ऐसा कोई भी जिला पार्षद दोबारा नहीं आ सके चैनल पे कि मैं त्याग कर रहा हूँ, और ये मेरी गारंटी है, कोई आज़ाद गारंटी ले रहा हूँ यह बात की।
सही बात है,
क्यों? क्योंकि भैया सब जीते पड़े हैं, सब जीत रहे हैं जो गाँव के हैं भैया, और हम जिता रहे हैं सबन ने।
सही बात है,
जय लाल दास बाबा की।
बहुत ही अच्छी बात है। तो ये गांव के लिए कदम है, गांव की भलाई के लिए कदम है रंजीत भाई का, और मैं उम्मीद करता हूं आपको ये प्रोग्राम पसंद आया होगा, आपको कुछ सीख मिली होगी अपने जीवन को आगे बढ़ाने के लिए, और आप भी कुछ इस तरह के काम करोगे भाई को देखते हुए, आपके भी मन में कोई समाज सेवा का हो सकता है विचार उठ जाए, शायद इस गांव के अंदर जिला पार्षद का पद आ ही जाए। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये प्रोग्राम अच्छा लगा होगा, आपको कुछ सीख मिली होगी। और नेक्स्ट वीडियो हम बहुत जल्दी, जो बहुत जल्दी फिर से लेकर आएंगे पंचों का इंटरव्यू। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय श्री लालदास बाबा की।